Guys, कभी ना कभी आपने email send करते हुए एक प्रॉब्लम फेस की होगी। वो प्रॉब्लम ये है कि जब भी हम email send करते हैं, email send करने के बाद हमें ये याद आता है कि हमने जो email send की है वो सेंड किसी और पर्सन को करनी थी और हम सेंड किसी और को कर चुके हैं। और कई बार ऐसा भी होता है कि जो हम email send करते हैं उसमें कोई फाइल अटैच करना भूल जाते हैं या, या कोई डॉक्यूमेंट अटैच करना भूल जाते हैं या कुछ टाइप करना भूल जाते हैं। अक्सर ये प्रॉब्लम हमें email send करने के बाद याद आती है। और गाइज, अगर आपके साथ कभी ऐसा हुआ हो, email send करने के बाद आपको याद आया हो कि जो मैंने email send की है वो इनकम्प्लीट है, सो गाइज ऐसी कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं कि जो भी हमने email send की है उसको वापस लाया जा सकता है undo की हेल्प से। undo का मीनिंग होता है कि जो भी हम मिस्टेक करते हैं उस मिस्टेक को रिकवर किया जा सके। और गाइज, अगर आप भी सीखना चाहते हैं सेंड की हुई email को कैसे वापस लाया जाता है तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और गाइज, अगर आप हमारे computer guider चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और साथ ही में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करें, जिससे कि चैनल पे आने वाली न्यू वीडियोस का लिंक आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पर gmail अकाउंट ओपन किया हुआ है। तो जो भी हम email send करते हैं उसको फिर से वापस कैसे ला सकते हैं, उसके लिए हमें सबसे पहले एक email send करनी होगी। तो यहाँ से कंपोज पे क्लिक करेंगे हम। तो यहाँ पर जिसको भी आप email send करना चाहते हैं उसका यहाँ पर email अकाउंट लिखेंगे। सो गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पर email अकाउंट लिख दिया है और जैसा कि सब्जेक्ट में मैंने हाई लिख दिया है और यहाँ पर जो भी आपको email send करनी है वो यहाँ पर टाइप करें। सो, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है hello sir how are you. और अगर आपको चाहते हैं कि कोई फाइल सेंड करनी है या कोई डॉक्यूमेंट सेंड करना है या कोई फ़ोटो सेंड करनी है तो यहाँ से वो फाइल अटैच कर सकते हैं आप। जैसा कि हम यहाँ से कोई फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं। सो, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने जो फ़ोटो अटैच किया है वो यहाँ पर अटैच हो चुकी है। तो जैसा कि अब इस email को सेंड करना है तो सेंड पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप सेंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा आ रहा है undo. सो गाइस, जैसा कि आपने देखा यहाँ पर undo लिखा आया था, उसका ये मीनिंग है कि जो हम email send कर चुके हैं उसको वापस ला सकते हैं, लेकिन जो undo वाला फंक्शन है वो सिर्फ फाइव सेकेंड के लिए वैलिड होगा। और आपको फाइव सेकेंड के बाद अगर पता लगता है कि जो आपने email send की है वो इनकम्प्लीट है, जो आपने उसमें टाइप किया वो टाइप आपको नहीं करना था, कुछ और टाइप करना था, उसके लिए हम undo का टाइम बढ़ा सकते हैं। तो उसके लिए आपको gmail की सेटिंग्स को यूज़ करना होगा। तो चलते हैं gmail की सेटिंग में। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन बना हुआ है, तो इस पर हमें लेफ्ट क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर लिखा आ रहा है सी ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे।
तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सेटिंग्स का एक पेज ओपन हो चुका है। तो यहाँ से हम थोड़ा डाउन में आएंगे और यहाँ पर लिखा आ रहा है undo send. So guys basically undo का मतलब होता है कि जो भी हम मिस्टेक करते हैं, जो भी गलती करते हैं, उसको फिर से हम रिकवर कर सकें। सो गाइस जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं लिखा आ रहा है send cancellation period five second. ये जो टाइमिंग है इसका फाइव सेकेंड का है। तो इसका हम टाइमिंग थोड़ा चेंज कर लेते हैं कि जो हम email सेंड करें उसको रिकवर करने के लिए, उसको undo करने के लिए टाइम थोड़ा ज़्यादा हो हमारे पास। तो यहाँ से ड्रॉप डाउन वाले एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा आ रहा है फाइव सेकेंड तो है ही है, इसमें टेन सेकेंड भी है, ट्वेंटी सेकेंड भी है, थर्टी सेकेंड भी है। तो हम यहाँ पे थर्टी सेकेंड पे क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ से हमें स्क्रॉल डाउन करके डाउन में आना होगा या यहाँ से भी आ सकते हैं डायरेक्टली कि जो हमने इन सेटिंग्स को चेंज किया है उस सेटिंग को सेव भी करना होता है। तो यहाँ से हम सेटिंग्स को सेव करेंगे, तो सेव एंड चेंज पे क्लिक करेंगे तो सेटिंग सेव हो चुकी है यहाँ से। तो इस पर ट्राई करते हैं कि जो हम email सेंड करेंगे उसको undo कैसे कर सकते हैं। तो कंपोज पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक email आईडी टाइप कर लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ से email आईडी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैंने सब्जेक्ट में लिखा कुछ और यहाँ पर लिखा, तो मैंने यहाँ पर लिखा hello sir how are you, और यहाँ से हम सेंड करेंगे तो जो मैंने email सेंड की है उसको मैं यहाँ से undo कर सकता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर undo का जो ऑप्शन रहेगा वो थर्टी सेकेंड तक रहेगा। तो यहाँ पे मैं undo पे क्लिक करूँगा अभी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं undo फाइल होने के बाद वो फिर से मेल वापस आ चुकी है। और यहाँ से आप सेंट मेल में जाके देख सकते हैं जो हमने पहले email सेंड की थी फोटो के साथ वो सेंड हुई है। अब जो हमने email undo की है वो सेंड नहीं हुई है। सो गाइज होप है कि आपने आज की वीडियो में सीखा होगा सेंड की हुई email को हम वापस कैसे ला सकते हैं। और गाइज अगर आपने आज की वीडियो से कुछ सीखा है तो वीडियो पे कमेंट करें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, stay safe, bye bye.